हो गया होगा। अब देखते हैं कि मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करने के और कौन से तरीके हैं जो मैंने आपको पहले भी बताया। मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ और सेम नोटबुक के अंदर हमारे पास एडवांस टेक्निक है जिसको मैंने multiple imputation by chained equations यानी कि माइस की टेक्निक को यूज किया है और ये बहुत सोफिस्टिकेटेड वे है माइस को यूज करना। ये बेसिकली क्या करता है, आपके जितने भी कॉलम्स हैं उनकी बेस पे आपको कोई भी डेटा जो है वो बना के दे देते हैं। आप डिफरेंट किस्म के चेन्ड इक्वेशन यानी कि चेन कर सकते हैं मॉडल्स को फॉर इंप्यूटिंग मिसिंग वैल्यूज और पाइपलाइंस को भी यूज कर सकते हैं। इटरेटिव इंप्यूटर को भी यूज करें तो ये भी माइस की तरह ही काम करता है। सो, मैंने यहाँ पे इटरेटिव इंप्यूटर को बार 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 आपको दिखाया कि आप इटरेटिव इंप्यूटर को यूज कर सकते हैं which do some kind of iterations और आपको डेटा को इनकोड करके डिकोड करके और मिसिंग वैल्यूज को इंप्यूट करके आपको दे देता है। इसके अलावा आपके पास और भी मेथड्स हो सकते हैं जिस जिसमें आप ऑटो इनकोडर्स को यूज कर सकते हैं and some other techniques as well. Deep learning के मेथड जिन्हें बोलते हैं, ठीक है। ऑटो इनकोडर्स क्या होते हैं और क्यों हम यूज करते हैं इसके बारे में भी हम बात करेंगे जब हम डीप लर्निंग में जाएंगे, और इनके एडवांटेजेस क्या हैं इनके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। ऑटो इनकोडर न्यूरल नेटवर्क्स होते हैं जो ट्रेन करते हैं किसी भी एक डेटा की बेस पे, आपकी रिग्रेशन एल्गोरिथम की बेस पे आपकी वैल्यूज को इंप्यूट करके आपको देते हैं, which are even more accurate in some cases than random forest या iterative imputer. That is why we recommend कि आप इस नोटबुक के एंड पे ये जो मैंने इम्प्लीमेंटेशन और नोटबुक आपको दी है ये आप ज़रूर चेक करें और अपना डीप लर्निंग और बाकी तरीकों से जो मैंने आपको मिसिंग वैल्यूज को कंप्यूट करना बताया इसको ज़रूर सीखें। ये सारी की सारी नोटबुक का नाम है five important ways of missing values imputation और ये नोटबुक मैंने अभी सेव की है and now I will actually upload this notebook. यहाँ पे डीप लर्निंग का जो तरीका मैंने आपको लास्ट में बताया वो आप यहाँ पे देख लेंगे because I will upload that one as well. अभी के लिए मैं इसको नहीं चला रहा, रीज़न ये है कि आपके पास शायद इसके रिजल्ट सेम ना आए and we will see that इंशाल्लाह इन अपकमिंग डेज। बट ये मैं नोटबुक आपको दे देता हूँ, DL with missing values, notebook number 24 and notebook number 25 आपके पास मौजूद है, ठीक है, जिसके अंदर ये सारा सारा हमने चीज़ें देखी हुई हैं। फिर हमारे पास आता है इनवर्स ट्रांसफॉर्म जो मैंने नोटबुक नंबर 27 आपको दी है। ऑल मॉडल्स जो हमारे पास आ रहे हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे जो हमारा आने वाला लेक्चर है which is notebook 26। तो ये हमारे पास जनाब सारी चीज़ें हैं, बल्कि मैं इसको कर देता हूँ 26, इसको 27 कर देते हैं, इसको 26 कर देते हैं, ताकि ये आपके पास सेव रहे इनवर्स ट्रांसफॉर्म और बाकी चीज़ें। राइट जी, यहाँ तक के लिए आपको समझ आ गई होगी। ये मैं आपके सामने अभी इसको गिटहब के ऊपर फेच करता हूँ, डे 92 मैं इसको कमिट करता हूँ और ये आपके पास गिटहब के ऊपर अभी की अभी सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो अपलोड हो चुकी हैं। आप जाके देख सकते हैं गिटहब की जो हमारी रेपोजिटरी है उसके ऊपर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है जहाँ पे मैंने गिटहब का बताया, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास सारे के सारा गिटहब की रेपोजिटरी का जो डेटा है वो आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक दफ़ा ताकि आपको याद रहे कि नोटबुक कहाँ से लेनी है।
आपने डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाना है, या आप अम्मार तुफैल लिखें और 6 month of Python for data science and mentorship program, यहाँ पे आप देखेंगे जनाब, तो यहाँ पे machine learning seventh day and यहाँ पे सारी की सारी नोटबुक्स हमारी मौजूद हैं। और ये हमारे पास inverse transform, DL missing values, imputing missing values, inverse transform, ये हमारे पास तीन जो हमारी चीज़ें आ गई हैं। ये जो हम काम करेंगे ऑल मॉडल्स का ये कल करेंगे। और इसके अलावा सारे के सारी नोटबुक्स हम यहीं पे अपलोड कर रहे हैं। यहाँ पे प्रोजेक्ट्स के अंदर रिसेंटली जो हमने बेस्ट मॉडल सिलेक्शन का, अ, प्रेजेंटेशंस ली थी उनकी दोनों की नोटबुक्स हैं, बिलाल भाई की और उस्मान की। और इसके अलावा हम जितना भी काम कर रहे हैं सारे का सारा इस रेपोजिटरी के अंदर हम सेव करते जा रहे हैं। होपफुली जी आपको आज के लेक्चर में सारी चीज़ें समझ आई होंगी and I am very hopeful कि अब आप क्या करेंगे, इस नोटबुक को निकालेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और आप देखेंगे कि किस तरीके से ये काम करती है।